सब्सक्राइब कीजिए Rojgar samachar India चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट रोजगार से जुड़े वीडियो देखने के लिए।
दोस्तों नमस्कार, मैं हूं कृष्ण कुमार और आप देख रहे हैं Rojgar samachar India चैनल। मैं आज आपके लिए जो नया वीडियो बना के लेके आया हूं, इस वीडियो में बता रहा हूं कि जो इंडियन air force में रैली भर्ती यानी जो खुली भर्ती निकली है, उसमें मेरे कई दोस्त जो कई दिनों से इस भर्ती का इंतज़ार कर रहे हैं, उनके लिए ये वीडियो बना रहा हूँ। ये भर्ती उनके लिए निकल गई है, इसलिए दोस्तों इस वीडियो में इस भर्ती की पूरी जानकारी है, इसलिए आप मेरे इस वीडियो को शुरू से अंत तक पूरा देखें, जिससे इस वैकेंसी की पूरी जानकारी इस वीडियो में आसानी से मिल सके। मैं जो हर बार वीडियो बना रहा हूँ वो स्टेट और गवर्नमेंट लेवल की सरकारी वैकेंसी से संबंधित और वैकेंसियों की जो भी अपडेट सूचनाएं आती है उनसे संबंधित वीडियो बना रहा हूं। इसलिए साथियों मेरे इस Rojgar samachar India चैनल के लाल रंग के सब्सक्राइब और घंटी वाले बटन को दबाइए, जिससे जो भी लेटेस्ट नौकरियों से संबंधित जो भी सूचनाएं वो सबसे पहले आप तक आसानी से पहुंच सके। साथियों जो ये वैकेंसी निकली है इंडियन air force में, ये मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस विभाग की indian air force में रैली भर्ती निकली है। यानी इस रैली भर्ती का मेरे साथियों को कई दिनों से, कई महीनों से इंतज़ार था, इसलिए वो इंतज़ार ख़त्म हुआ। इसलिए इस वीडियो को आप देखें, जिससे इस रैली भर्ती की पूरी जानकारी इस वीडियो में मिलेगी। साथियों जो ये वैकेंसी निकली है ये एयरफोर्स में रैली भर्ती की वैकेंसी है। इसमें योग्य है वो अविवाहित भारतीय और नेपाली पुरुष इस भर्ती में शामिल हो सकता है। इस वैकेंसी में जो वायुसेना एयरफोर्स में वाई ग्रुप ट्रेड के लिए ये भर्ती निकली है, इस भर्ती में रिक्रूटमेंट रैली भर्ती के लिए भारतीय और नेपाली कैंडिडेट annasataya stadium tamilnadu में तंजावुर में सुबह 6 बजे पहुंचना है, इस रैली भर्ती में शामिल होना है। और इस रैली भर्ती में शामिल होने की जो तिथियां हैं वो इस प्रकार से है। जो महत्वपूर्ण तिथि है 23 जुलाई को PFT test होगा, यानी फिजिकल फिटनेस टेस्ट होगा। उसके साथ ही 23 जुलाई को लिखित परीक्षा भी उसी दिन ले ली जाएगी। और साथियों 24 जुलाई को एडेप्टिबिलिटी टेस्ट होगा, इसलिए आप इस रैली भर्ती में 23 और 24 जुलाई को निश्चित जगह पर और निश्चित समय पर यानी कि 6 बजे ही इस स्टेडियम में आपको पहुंचना है। साथियों दूसरी जो सेकंड PFT physical fitness test और लिखित टेस्ट होगा, और दूसरा जो चरण होगा उसमें 26 जुलाई को ये इसका जो 26 जुलाई को और एडेप्टिबिलिटी का जो टेस्ट होगा वो 27 जुलाई को होगा। इसलिए सेकंड चरण के कैंडिडेट 26 जुलाई को फिजिकल टेस्ट, फिजिकल फिटनेस test और लिखित टेस्ट के लिए 26 जुलाई को सुबह 6 बजे सत्य अन्ना स्टेडियम तमिलनाडु में तंजावुर में सुबह 6 बजे इस स्थान पर अपने सभी डॉक्यूमेंट साथ लेके पहुंच जाएं। साथियों, जो इस वैकेंसी में योग्यता है वो इस प्रकार है। किसी भी मान्यता प्राप्त संस्थान से अभ्यर्थी फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी व इंग्लिश में 50% अंकों के साथ 12वीं कक्षा पास कर रखी हो और इसके साथ ही उसने इंग्लिश में भी 50% के साथ अंक प्राप्त कर रखे हो, ऐसा ही कैंडिडेट इस rally bharti के लिए योग्य माना जाएगा और इस rally bharti में इस निश्चित स्थान पर जा सकता है। साथियों, जो ये rally bharti है एयरफोर्स की, ये इससे अच्छी rally bharti ये आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण भर्ती निकली है। इसलिए इस भर्ती पर ध्यान देते हुए इस निश्चित तिथि को अपने सभी डॉक्यूमेंट्सों के साथ जरूर पहुंचे। और इस वैकेंसी जो इंडियन air force में वाई ग्रुप ट्रेड से जो ये भर्ती निकली है, इस भर्ती की जो आयु सीमा यानी कि किस आयु के कैंडिडेट इस rally bharti में भाग ले सकते हैं, ऐसे अभ्यर्थी जिनकी आयु 14 जुलाई 1998 से 26 जून 2002 को जिन कैंडिडेट या जिन अभ्यर्थियों का जन्म हुआ, ऐसे अभ्यर्थी इस indian air force की वाई ग्रुप ट्रेड की rally bharti में शामिल हो सकते हैं। इस भर्ती में शामिल होने के समय जो उसमें PFT test होगा यानी फिजिकल फिटनेस टेस्ट, उस फिजिकल फिटनेस टेस्ट में 1600 मीटर की रेस करवाई जाएगी। ये 1600 मीटर की रेस अभ्यर्थी को 6 मिनट 30 सेकंड में पूरी करनी होगी। इसके साथ ही फिजिकल में उसका ही 10 पुशअप करवाई जाएंगी और उसके साथ ही 20 उठक बैठक भी करवाई जाएंगी। इसलिए फिजिकल फिटनेस कैंडिडेट ही इस rally bharti में शामिल हो। और इसके साथ ही फिजिकल में फिट होने के बाद उस अभ्यर्थी का मेडिकल किया जाएगा। मेडिकल के लिए जो उसकी छाती यानी कि अभ्यर्थी अपनी छाती को 5 सेंटीमीटर तक फुला सके, ऐसा कैंडिडेट ही इसके लिए योग्य माना जाएगा। उसके साथ ही उसकी वजन उसकी हाइट के अनुसार चेक किया जाएगा और अभ्यर्थी की मिनिमम हाइट जो कि 152.5 सेंटीमीटर हो, ऐसा ही कैंडिडेट इसके लिए Rally bharti में शामिल हो सकता है। साथियों, जो एयरफोर्स की Rally bharti है, इस Rally bharti में अभ्यर्थी को स्पष्ट सुनाई दे, उसकी सुनने की क्षमता स्पष्ट हो, जो भी अभ्यर्थी से पूछा जाए उस सुनने की सामान्य क्षमता नॉर्मल हो। और इसके साथ ही इस वैकेंसी में जो वेतनमान दिया जाएगा वो ज्वाइनिंग होने के पश्चात 26,900 रुपये के साथ ग्रेड पे, वेतन भत्ते और अन्य अनाउंस के साथ इस वैकेंसी में आपको दिया जाएगा। और जो ये वैकेंसी है, इस वैकेंसी में सिलेक्शन फिजिकल और मेडिकल पास करने के बाद लिखित टेस्ट होगा। लिखित टेस्ट जो 45 मिनट का होगा, 45 मिनट का ये लिखित टेस्ट 4 भागों का होगा, जिस 4 भागों में रीजनिंग, जीके, इंग्लिश और साइंस से संबंधित यानी 10+2 लेवल से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। इसलिए आप अपनी पढ़ाई को जारी रखने के साथ इस लिखित टेस्ट में भी पास हुई और समान चारों पार्टों में पास होना जरूरी है। इसी प्रकार इस वैकेंसी में जो चयन या सिलेक्शन होगा, फिजिकल फिटनेस और उसके साथ मेडिकल फिटनेस और उसके साथ ही लिखित टेस्ट होगा। इन तीनों टेस्टों में पास होने के बाद ही अभ्यर्थी की कट ऑफ बनाई जाएगी। मेरिट कट ऑफ लिस्ट में सिलेक्शन होने के बाद ही अभ्यर्थी को इस indian air force rally bharti की वाई ग्रुप ट्रेड में ज्वाइनिंग दी जाएगी। साथियों, ये अच्छी वैकेंसी है, इसीलिए ऐसा कोई अपना भाई, दोस्त या परिवार का सदस्य या खुद जिसने भी किसी मान्यता प्राप्त संस्थान से फिजिक्स, केमिस्ट्री या बायोलॉजी और उसके साथ इंग्लिश में मिलाकर 50% के साथ वह साथ में इंग्लिश भी 50% अंकों के साथ पास कर रखी हो, वो इस Rally bharti में शामिल हो सकता है। और इस Rally bharti में मेडिकल में जो टैटू स्पष्ट सामने से दिखाई दे, ऐसे टैटू वाले कैंडिडेट इसके लिए योग्य नहीं होंगे। और इसके साथ ही उसकी आंखें भी 6/6 हो, उसको स्पष्ट दिखाई दे, बिना चश्मे के 6/6 हो, ऐसा ही कैंडिडेट इसके लिए योग्य होगा। इस वैकेंसी में अपने सभी डॉक्यूमेंट्स यानी परीक्षा देते समय अपनी 10वीं की मार्कशीट, आधार कार्ड, 12वीं की मार्कशीट, बोर्ड सर्टिफिकेट और जो भी सर्टिफिकेट हो एनसीसी से संबंधित या स्पोर्ट्स कोटा से संबंधित जो भी सर्टिफिकेट हो, HB pencil, रबड़ और इसके साथ ही अपना पेन, ये सब साथ लेके जाएं, जिससे इस वैकेंसी में अपने लिखित एग्ज़ाम के समय किसी प्रकार की समस्या ना हो। और इस वैकेंसी को ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन या ऑनलाइन इस वैकेंसी की जानकारी के लिए www.airmanselection.cdac.in पे जाकर भी आप इसकी मेरिट लिस्ट की सूचना देख सकते हैं और इस वैकेंसी की और जानकारी भी इस साइट्स के माध्यम से देख सकते हैं। और साथियों, एयरफोर्स जो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस विभाग ये खुद बोलता है कि इस वैकेंसी में दलालों से बिल्कुल ना पंजे, इसमें बिल्कुल धोखाधड़ी से बचे। ये बिल्कुल फिजिकल फिटनेस और मेडिकल फिटनेस और इसके साथ ही लिखित परीक्षा में फिट कैंडिडेट को ही इसके लिए योग्य करती है। इसके लिए किसी भी दलाल को पैसे ना दे और किसी भी जंजाल में ऐसा ना फंसे कि जो ऐसा अभ्यर्थी के लिए ऐसा कोई व्यक्ति आपके पास आए कि बोले कि मैं इस वैकेंसी में आपका सिलेक्शन करा दूं, ऐसा कुछ भी नहीं है। इसमें केवल वही कैंडिडेट सिलेक्शन होगा जिसने इस लिखित टेस्ट और फिजिकल टेस्ट और मेडिकल में स्पष्ट और कुशल प्रदर्शन किया हो, ऐसा ही कैंडिडेट इसके लिए योग्य माना जाएगा। इसलिए किसी प्रकार की धोखाधड़ी से बचे। साथियों, मैं इसी प्रकार से आपके लिए जो भी गवर्नमेंट विभाग की वैकेंसी निकले उन वैकेंसियों से संबंधित सबसे पहले और शीघ्र सूचना आप तक पहुंचाने की पूरी कोशिश करूं। इसके लिए आप मेरे इस Rojgar samachar India चैनल के लाल रंग के सब्सक्राइब और घंटी वाले बटन को ज़रूर दबाएं, जिससे जो भी मैं भर्ती से संबंधित वीडियो बनाऊं उसकी सबसे पहले जानकारी आप तक मिल सके और इस वीडियो जो भर्ती की सूचना मिले उस सूचना के साथ ही आप अपने इस वैकेंसियों में अपना आवेदन अप्लाई कर सके और जिससे आपको सरकारी विभाग की भर्ती में ज्वाइनिंग मिले। इसलिए आप मेरे इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर और लाइक भी करें। धन्यवाद दोस्तों।